हरे कृष्णा। दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel Miracles of Radha Krishna में। मैं हूं आपकी दोस्त अनु कात्यायनी गुप्ता। दोस्तों, बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो मंत्र चैंट नहीं कर पाते या उनको मंत्र लंबा लगता है कि ये तो बहुत लेंदी मंत्र है, हम लोग चैंट नहीं कर पाएंगे, बहुत टाइम कंज्यूम होगा। तो मैं ये आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि अगर आप सिर्फ एक नाम का ही बार बार रिपीट करोगे, ये भगवान का नाम स्मरण भी करोगे ना, जैसे आप राधा रानी का, राधा रानी का सिर्फ राधे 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 इस तरह से भी बोलोगे ना, तो उनके मंत्र, उनके नाम का जाप हो जाएगा, उनके वो एक मंत्र बन जाएगा राधा रानी के नाम का। तो अगर आप कृष्णा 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 करेंगे, हर वक्त करते रहेंगे, तो वो एक तरह से मंत्र बन गया। भगवान के नाम का स्मरण करते रहते हो आप, बोलते रहते हो। तो इसी तरह से क्लीम एक अक्षर का मंत्र है, एक अक्षरी मंत्र कहते हैं इसे, Beej Mantra. अगर आप इसे जितना ज़्यादा चैंट करेंगे, जितना ज़्यादा आप इसको जब भी आपको मौका मिलेगा जितना चैंट करते रहोगे, उतना ही क्लीम आपकी लाइफ में सब कुछ अच्छा अच्छा अट्रैक्ट कर देगा। बस एक अक्षरी मंत्र होने, ये सिर्फ एक अक्षर का मंत्र, Beej Mantra है, पर इसमें सिर्फ एक शर्त है, वो ये है कि आपको पॉजिटिव रहकर, पॉजिटिव सोचते हुए इस मंत्र को करना है, खुश होकर चैंट। अगर आप इस तरह से करते हैं, फॉलो करते हैं ये बात पॉजिटिव होकर, तो आपको सब कुछ अट्रैक्ट कर देगा जो आप चाहते हैं। तो सिर्फ अगर आप बड़ा कोई मंत्र नहीं कर सकते, बहुत से मंत्र ऐसे होते हैं जो लेंदी होते हैं पर उनका प्रभाव भी उसी तरह से होता है, पर अगर आप नहीं कर सकते तो सिर्फ एक इसी Beej Mantra को आप सिद्ध कर लीजिए। इस मंत्र को बार बार बोल बोलकर आप सिद्ध कर लीजिए, इससे आप सब कुछ अट्रैक्ट कर सकते हैं। अच्छा अट्रैक्ट करने के लिए आपको सिर्फ रहना है पॉजिटिव। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। और जिन्होंने पूछा था, I hope उनका डाउट क्लियर हो गया है। फिर मिलते हैं एक न्यू टॉपिक के साथ। Stay safe and stay blessed. Hare Krishna.